Hello everyone, my name is Nadeem and you are watching my YouTube channel Academia. तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे अपना नेक्स्ट टॉपिक। अभी हमारी Class 7 चैप्टर नंबर 8 जो कि लास्ट चैप्टर है इस वाले बुक का, a shirt in the market अभी कंटिन्यू है। और आज के इसमें टॉपिक जो है हमारा the garment export factory near Delhi. अब दिल्ली आपको पता है इंडिया की कैपिटल है, ठीक है, जो कि न्यू दिल्ली है, पूरा दिल्ली नहीं है, स्पेसिफिकली न्यू दिल्ली जो है वो इंडिया का कैपिटल है, ठीक है। तो जो दिल्ली है उसके जो आसपास के जो क्षेत्र हैं, ठीक है, वहां पर Garment Export Factory है, यानी कि जो कपड़े जो एक्सपोर्ट करती हैं बाहर कंट्री में, यानी कि इंडिया से बाहर जो, जो कपड़े होते हैं उनको सेल किया जाता है, तो उसको बोलते हैं एक्सपोर्ट। यानी कि ये जो हमारा देश है, अगर यहाँ से कोई चीज़ बाहर जाती है दूसरे देश में तो उसको बोलेंगे एक्सपोर्ट, और अगर बाहर से किसी दूसरी कंट्री से हमारे देश के अंदर चीज़ें आएंगी तो उसको बोलेंगे इंपोर्ट, ठीक है। तो दिल्ली के आसपास के एरिया में जो है Garment Export Factory है, जि-, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है, डिटेल में। तो जैसे हमने अभी तक देखा तक जो मर्चेंट थे वो वीवर से जो है डायरेक्ट उनके लिंक होते थे, और उनके लिंक जो गारमेंट इंडस्ट्रीज होती थी, Garment Exporting Factories होती थी, वहां से वो ऑर्डर लेकर आते थे। तो इरोड कहाँ था? तमिलनाडु में, जैसे हमने बात की। The Erode merchant supplies the cotton clothes produced by the weavers, यानी कि जो वीवर ने जो क्लोथ बनाया है यार्न से, उसको कहां पर सप्लाई करते हैं? इन फैक्ट्रीज में सप्लाई करते हैं, यानी कि डी-, दिल्ली के जो आसपास, यानी कि एक ये कह सकते हैं अगर ये हमारा भारत है, ये तमिलनाडु है, तो तमिलनाडु से ये कहां पर जाती है? दिल्ली में, ठीक है। और दिल्ली में ये जो Garment Export Factory है ये शर्ट बनाती है और ये बाहर यूएस और यूरोप में इसको एक्सपोर्ट कर देती हैं। तो इस तरीके से पूरी की पूरी जो चेन है यहाँ पर चलती है। तो ये जो Garment Export Factory है ये मर्चेंट को ऑर्डर देते हैं, मर्चेंट ऑर्डर देते हैं वीवर को, वीवर कपड़ा बनाकर मर्चेंट को देते हैं, मर्चेंट वापस जो है उस कपड़े को Garment Export Factory को दे देते हैं ताकि शर्ट बन सके। The garment export factory will use the cloth. अब वो क्लोथ से क्या करते हैं? क्लोथ की वो शर्ट बनाते हैं, क्योंकि उनकी जो मशीन होती है जो फैक्ट्री के अंदर, उससे शर्ट बनाई जाती है। The shirt will be exported to foreign buyers. अब ये जो Garment Export Factories हैं ये दूसरे देश में जो है ये शर्ट्स बेच देती है, यानी कि जो फॉरेन बायर्स होते हैं बाहर कंट्रीज के, उनको वो बेच देती है। अभी ऐसा नहीं है कि कोई इंडिविजुअल है, कोई व्यक्ति जिनको ये फैक्ट्री जो है, अ, शर्ट्स बेचती हैं। बाहर के जो आउटलेट होते हैं, जो फैक्ट्रीज होती है, जो स्टोर्स होते हैं, वो बड़े-बड़े businessman in Garment Export Factory से जो शर्ट है वो बल्क में खरीदते हैं। ऐसे नहीं होता कि Garment Export Factory एक शर्ट को किसी एक इंडिविजुअल को बेचेंगी, ऐसा नहीं है। जो फॉरेन बायर्स होते हैं वो भी बड़े-बड़े बिजनेस पर्सन होते हैं, उनकी भी स्टोर्स होते हैं जो कपड़ों का काम करते हैं, ठीक है। अमंग द फॉरेन बायर्स, अब ये जो फॉरेन बायर्स हैं ये बिजनेस पर्सन होते हैं, कहाँ के? United States of America, Europe के जो अलग-अलग कंट्रीज हैं, ब्रिटिश, फ्रांस, जर्मनी, यहाँ के जो बिजनेस पर्सन होते हैं वो दिल्ली से इन शर्ट्स को खरीदते हैं चीप रेट में, यानी कि सस्ते में खरीदते हैं, ठीक है, और आगे जो है उसको एक्सपेंसिव करके बेचते हैं। Who run a chain of stores, यानी कि जो यूएस और यूरोप से जो बिजनेस पर्सन है इनकी बहुत सारी स्टोर्स होती हैं, और ठीक है, जो कि एक चेन बनाती है, बहुत ही इनका बिजनेस फैला हुआ होता है। These large stores do business strictly on their own terms. अभी जो स्टोर हैं जो मैंने आपको बताया यूएस और यूरोप के, ये अपने टर्म्स पर बिजनेस करते हैं, ठीक है, यानी कि ये जो कपड़ा खरीदते हैं Garment Export Factory से, ये बहुत ज़्यादा चीप खरीदते हैं और जो है क्वालिटी ऑफ प्रोडक्शन का भी ख्याल रखवाते हैं। किससे, जो दिल्ली के आसपास जो फैक्ट्री है, कि भाई क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए, टाइमली डिलीवरी भी होनी चाहिए और आपको जो पैसा मिलेगा वो कम पैसा मिलेगा। तो इस तरीके की जो इनकी टर्म्स होती है वो भी माननी पड़ती है किसको, ये जो दिल्ली के अंदर गारमेंट एक्सपोर्ट फैक्ट्रीज होती हैं। They demand the lowest price prices from the supplier, यानी कि जो बिजनेस पर्सन होते हैं ये आगे जब, अ, अपने जो कंट्री में जब शर्ट को बेचते हैं तो एक्सपेंसिव यानी कि महंगी बेचते हैं, लेकिन जब ये दिल्ली के आसपास फैक्ट्रीज से जो शर्ट ले जाते हैं वो सस्ती ले जाते हैं, यानी कि लोएस्ट प्राइस पर वो ले जाते हैं। उसके साथ साथ वो कहते हैं कि भाई इसका जो स्टैंडर्ड होगा वो अच्छा स्टैंडर्ड होना चाहिए, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए शर्ट की, ठीक है, और टाइमली डिलीवरी भी होनी चाहिए। अगर टाइमली डिलीवरी नहीं हुई है, डिले हो गया है, तो उसको जो है स्ट्रिक्टली देखा जाएगा, हो सकता है उनकी जो डील है वो भी कैंसिल की, की कर दी जाए या फिर पैसे कम दिए जाए। तो एनी डिफेक्ट और delay in delivery is dealt with strictly. So the exporter tries his best to meet the condition set by these powerful buyers. यानी कि ये जो एक्सपोर्टर है, ये जो फैक्ट्री है दिल्ली के आसपास, ये क्या करती है, अपना, अ, बेस्ट देने की कोशिश करती है कि ये जितनी भी कंडीशन लगाई गई हैं यूएस और यूरोप के बिजनेस पर्सन ने, उनको मीट किया जाए, उनको देखा जाए। ठीक है, I hope कि आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है। अब जो यूएस और यू, यूएस और यूरोप के जो बिजनेस पर्सन थे उन्होंने किस पे प्रेशर डाला, उन्होंने प्रेशर डाला है गारमेंट फैक्ट्रीज पर। ठीक है, जो गारमेंट फैक्ट्रीज है दिल्ली के आसपास उन पर प्रेशर डाला। अब ये जो गारमेंट एक्सपोर्ट फैक्ट्रीज है ये भी अपना प्रॉफिट निकालेंगी। अब ऐसा तो है नहीं ये लॉस में जाकर जो है बड़े-बड़े जो बिजनेस पर्सन है उनको चीजें बेच देंगी। अब ये अपना जो प्रॉफिट है ये निकाल, निकालेंगी और नीचे के जो वर्कर्स होते हैं, जैसे मर्चेंट की अगर बात करें, ठीक है, मर्चेंट अपना प्रेशर किस पे डालता है, वीवर पे डालता है। ठीक है, तो इस तरीके से जो, जो पावरफुल होता है वो अपने जो लोअर जो स्टेटा होता है उस पर अपना प्रेशर डालता है, वहां से प्रॉफिट निकालता है। जो नीचे का होता है वो अपने से नीचे वाले के जो वर्कर्स होते हैं उनसे प्रॉफिट निकालता है। जो मर्चेंट होते हैं वो वीवर से प्रॉफिट निकालता है। तो इस तरीके से जो लोअर लेवल पर जो वर्कर्स होते हैं उनको सबसे ज्यादा लॉस वहां पर देखने को मिलता है। कई बार तो ऐसा होता है कि वो उल्टा उधारी में फंस जाते हैं, यानी कि उनका प्रॉफिट होता नहीं है, लॉस हो जाता है और लोन भी उनके ऊपर हो जाता है, यानी कि जो नीचे के जो वर्कर्स होते हैं। ठीक है, और जो ऊपर जो बड़े-बड़े बिजनेस पर्सन होते हैं और गारमेंट फैक्ट्री के जो मालिक होते हैं उनका बहुत ज्यादा यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिलता है। Faced with such pressure from the buyers, यानी कि अगर बात करें जो गारमेंट एक्सपोर्ट फैक्ट्रीज हैं इनको ऊपर से प्रेशर आता है, ठीक है, तो ये क्या करते हैं, ट्राई टू कट कॉस्ट, यानी कि ये जो अपने से जो नीचे के वर्कर होते हैं वहां पर उनकी जो कॉस्ट है उसको कट करते हैं, यानी कि उनसे जो चीजें खरीदते हैं बहुत ही चीप प्राइस में वो खरीदते हैं। They get the maximum work out of workers, यानी कि जो मर्चेंट है जो वीवर है उनसे मैक्सिमम काम किए करवाया जाएगा, यानी कि 12 घंटे 15 घंटे 18 घंटे उनसे काम करवाकर ज्यादा से ज्यादा उनसे कपड़ा बनवाया जाएगा और उस कपड़े की जितनी कम से कम उनको वेज यानी कि पैसा दिया जाएगा उतना कम पैसा देंगे, तभी जो Garment Export Factory है उनका प्रॉफिट बनेगा।
यानी कि जो अपने जो वर्कर्स है, अपने जो नीचे काम करने वाले हैं, उनका क्या करेंगे, एक तरीके से उनका शोषण किया जाएगा। This way they can maximise their own profit. इस तरीके से गारमेंट एक्सपोर्ट फैक्ट्रीज है ये अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइज करती हैं। And also supply the garment to foreign buyer at a cheap price. फिर जो है अपना प्रॉफिट निकाल कर और चीप रेट पर बेच देती है किसको, फॉरेन बायर्स को, जब भी इनका प्रॉफिट रहता है। चीप लेवल, चीप बेच कर भी जो गारमेंट एक्सपोर्ट फैक्ट्री है उनका फिर भी प्रॉफिट रहता है, क्योंकि जो उन, उनसे जो नीचे के वर्कर्स थे वीवर और मर्चेंट, उनको बहुत ही ज़्यादा इन्होंने एक तरीके से कह सकते हैं बहुत ज़्यादा काम कराया और बहुत कम उनको पैसे दिए। अगर हम बात करें इम्पैक्स गारमेंट फैक्ट्री है, ठीक है, एक गारमेंट फैक्ट्री है जिसका नाम है इम्पैक्स, वहां पर लगभग लगभग सेवेंटी वर्कर्स है, ठीक है, सेवेंटी वर्कर्स है, उसमें most of them are women, ज्यादातर वहां पर वीमेन काम करती है इन सेवेंटी वर्कर्स में से। तो यहाँ पर क्या देखने को मिला है कि most of these workers are employed on temporary basis, यानी कि ये जो वर्कर्स हैं सेवेंटी वर्कर्स जिसमें ज्यादा से ज्यादा वीमेन हैं, ये टेम्परेरी बेसिस पे काम करते हैं। यानी कि अगर कभी भी जो एम्प्लॉयर है वो कभी भी किसी वर्कर की अगर उसको जरूरत नहीं है तो उसको निकाल सकता है, उसको जो है जॉब से निकाल सकता है। This means that whenever the employer feels that a worker is not needed, यानी कि जो सत्तर में से फॉर एग्जाम्पल वो सोचता है कि पांच वर्कर्स जो है अभी नीड नहीं है, सिक्सटी फाइव वर्कर्स ही हमारा काम कर देंगे, तो, तो पांच वर्कर को जॉब से निकाल सकता है। So the worker can be asked to leave, workers wage are fixed according to their skill. यहाँ पर एक चीज हो रही है, ये जो गारमेंट की जो फैक्ट्रीज होती है इसमें अलग अलग स्किल के जो पर्सन होते हैं वो काम करते हैं, ठीक है। जो टेलर होते हैं उनकी जो है हाईएस्ट सैलरी होती है एक तरीके से अगर कहा जाए। The highest paid among the worker are tailors. अब टेलर्स कौन है, जो कि कपड़ा बनाते हैं, शर्ट बनाते हैं, ठीक है, जो कटिंग वगैरह भी कर लेते हैं, जिनको सारे काम आते हैं लगभग लगभग। तो जो टेलर्स होते हैं उनको मंथली थ्री थाउजेंड रुपीज मिलते हैं इन फैक्ट्रीज के अंदर। जो वीमेन है जो काम करती है वो क्या क्या काम करती है, एज ए हेल्पर काम करती है, ठीक है, थ्रेड कटिंग कर देती है, बटन वगैरह लगा देती है, आयनिंग कर देती है और पैकेजिंग कर देती है, किसकी, कपड़े की और शर्ट की, ठीक है। So these job have the lowest wages, यानी कि जो वीमेन जो काम करती है उनका जो वेज है वो कम है। मैं अभी आपको चार्ट दिखा दूंगा, लेकिन सबसे ज्यादा वेज मिलता है टेलर को, ठीक है। और बाकी का क्या वेज है, देखिए टेलर का वेज है एक महीने में उनको थ्री थाउजेंड रुपीज मिलते हैं। आयरनिंग करने में एक शर्ट की वन पॉइंट फिफ्टी यानी कि डेढ़ रुपये उसको मिलते हैं, ठीक है। चेकिंग करने के टू थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ मिलते हैं और थ्रेड कटिंग एंड बटनिंग के फिफ्टीन हंड्रेड पर मंथ मिलते हैं। तो ये पूरा चार्ट है जिसमें टेलर को जो है हाईएस्ट वहां पर पैसा मिलता है, वो वीमेन या मेल कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो वीमेन है वो मोस्टली ये वाला जो वर्क है वो करती हैं। I hope कि आपको समझ में आया है कि जो गारमेंट फैक्ट्रीज हैं वो अपना प्रॉफिट कैसे निकालती हैं और अपना जो प्रोडक्ट वो फॉरेन बायर को बेचती है वो किस तरीके से वहां पर सेल किया जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for being here. Have a good day ahead. Bye bye.